समस्याओं का समाधान RishiChintan से। घर की व्यवस्था की बागडोर जब वयस्क लड़कों के हाथ में चली जाती है, तब भी घर के वृद्ध यह अपेक्षा रखते हैं कि घर के कार्यों में उनका परामर्श लिया जाए। क्या यह उचित है? समाधान, यह उचित है और उपयोगी भी। हर वृद्ध परिवारीजनों से सम्मान की अपेक्षा रखता है। गलती यह होती है कि घर की व्यवस्था की जिम्मेदारी युवकों के ऊपर आते ही वे वयोवृद्ध बुजुर्गों की राय की अवमानना कर जाते हैं और यह समझते हैं कि उनके परामर्श दकियानुसी होंगे। यह मान्यता अहितकर है। हो सकता है कि एक सीमा तक उनकी बात सच हो तथा सुझावों में से कितने ही अनुपयोगी हों, पर इसका यह अर्थ नहीं है कि वृद्धों के सभी परामर्श और सुझाव बेकार होते हैं। इस तथ्य को नहीं भुलाया जाना चाहिए कि जीवन के अनुभव ज्ञान के स्रोत होते हैं। अनुभव से प्राप्त जानकारियाँ न तो पुस्तकों से प्राप्त की जा सकती हैं और न ही किसी के विशेष उद्बोधनों द्वारा। आयु के अनुरूप ही वे अनुभव में आती हैं। वृद्धों का जीवन भर का अनुभव स्वयं में एक ऐसी व्यावहारिक पुस्तक है जिसको खोला और ठीक तरह पढ़ा जा सके तो युवकों को प्रगति पथ पर चलने में असाधारण सहयोग मिल सकता है। विद्वता के अहंकार अथवा युवावस्था के आवेश में अधिकांशतः इस महत्वपूर्ण तथ्य की उपेक्षा कर जाते हैं कि वृद्धों से मार्गदर्शन लिया जाए, यह उचित नहीं है। पुस्तक समस्याओं का समाधान RishiChintan से, पृष्ठ सत्तावन। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, कमेंट करें और अपनों के साथ शेयर ज़रूर करें और हमारे यूट्यूब चैनल RishiChintan को सब्सक्राइब भी कर लें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। धन्यवाद।